जीवन का नहीं ठिकाना है, झूठी सारी जग की माया है, झूठी सारी जग की माया है। ढलती जूही बादल की छाया है, झूठे हैं रिश्ते हैं, झूठे हैं नाते हैं, प्रभु की सच्ची शरण। इस जीवन का नहीं नहीं ठिकाना है, कल क्या होगा किसने जाना है। गुरुवर की सब बात निराली है, वाणी जो अमृत की प्याली है। चरणों में वंदन है, श्रद्धा मेरी अर्पण है, पाए हैं तेरे शरण। इस जीवन का नहीं ठिकाना है, कल क्या होगा किसने जाना है।
आपको यहाँ कई बार कहा गया है कि what I hear I forget, मैं जो सुनता हूँ वो भूल जाता हूँ। What I see I remember, मैं जो देखता हूँ वो याद रखता हूँ। But what I do I understand, मैं जो करता हूँ उसको समझता हूँ। तो ये धर्म भी करने और समझने के लिए है। तो हम भी क्या है, आचरण से इस धर्म के मर्म को समझे और ऐसी विदाई को प्राप्त करें। क्या है, क्योंकि अभी दिन कितने रह गए हैं, एक और एक दो दिन रह गए हैं, है ना। हमारे यहाँ तो एक और एक 11 होते हैं, आपके यहाँ तो एक और एक क्या है, दो ही दिन रह गए हैं। तो इस दो दिनों में भी जो है हम परमात्मा की वाणी का श्रवण करके उस विदाई के स्वरूप को समझ ले, क्योंकि कल विदाई का समारोह होगा।
अनंत ज्ञान दर्शन के धारक, त्रैलोक्य प्रकाशक, जन जन को आत्मबोध देकर इस संसार सागर से तारने वाले चरम तीर्थे शासनपति श्रमण भगवान महावीर स्वामी को एवं उपकारी समस्त गुरु भगवंतों के चरण कमलों में हृदय की अनंत आस्थाओं के साथ कोटिशः वंदना अर्ज करने के पश्चात गुरु मिश्री कमल कन्हैया धर्म सभागार में उपस्थित समस्त धर्म प्रेमी सुज्ञ श्रोताओं, सुशील माताओं एवं बहनों, जीवन को सद्गुणी बनाने के लिए अच्छा संग चाहिए, क्योंकि अच्छे संग से जीवन में सद्गुण आते हैं। हमेशा सज्जनों की संगति में बैठना, गुणवानों के संग में रहना, भले लोगों की संगति करना, ये हमारे लिए जीवन विकास का कारण बनता है। अपने जीवन को अच्छा बनाने के लिए हमेशा अच्छे लोगों के सानिध्य में बैठना, बड़े बुजुर्गों के सानिध्य में बैठना, अनुभवी लोगों के चरणों में बैठना, ये हमारे जीवन को सद्गुणों से सजाने का सुंदर तरीका है। और इसी संदर्भ में अपने यहाँ पर पिछले कुछ दिनों से दादा के पत्र का वांचन किया जा रहा है, जिसमें इसी तरह की सुंदर शिक्षा एक दादा अपने परिवार के सदस्यों को बांटना चाहता है। अपने परिवार के सदस्यों का संस्कारों से परिमंडन करने के लिए, संस्कारों से उनके जीवन का निर्माण करने के लिए दादा जो अपने परिवार को शिक्षा देना चाहता है, इस संदर्भ में 6 पैराग्राफ अपने प्रवचन के माध्यम से पूरे हुए। कल जैन धर्म दिवाकर पूज्य श्री चौथमल जी महाराज साहब का जन्मदिन था और इस दृष्टि से कल उसी संदर्भ की बात आपके सामने प्रवचन के दौरान रखी गई थी। कुछ पैराग्राफ जो बाकी रह गए हैं दादा के द्वारा अपने परिवार को संस्कार देने की बातों में, उसमें आज अपन आगे बढ़ते हैं। दादा आगे के लिए हमें क्या संस्कारों की बात करते हैं, उस संदर्भ में पत्रकार कहता है, सास ससुर का हीड़ा करना, नहीं लोपनो वारो कहनो, पति देव को आदर करनो, लाज शर्म सु घर में रहनो, शील सुभाव त्याग तप लज्जा, शील सुभाव त्याग तप लज्जा, संयम है नारी को गहनो, देवर ननंद जेठ का बेटा, प्यार हृदय सु सबने देनो, या गुणासु भारत की नारियां, या गुणासु भारत की नारियां, जगत मायने वी विख्यात, याद राखजे पोती लडवन, दादा की अतरीसी बात।
मेवाड़ी भाषा में दादा अपने परिवार के सदस्यों को प्रेरणा देता हुआ उन्हें समझाता है और अपनी पौत्र वधू से ये बात कहना चाहता है, उसके जीवन को अच्छा बनाने के लिए, गुणवान बनाने के लिए, कि जिस माता पिता के प्यार को छोड़कर ससुराल में सास और ससुर जो तुम्हारे लिए अब जीवन पर्यंत माता पिता के रूप में तुम्हारे सामने होंगे, ऐसे सास ससुर के प्रति हमेशा अपने दिल में सेवा का भाव उनके लिए लेकर के चलना, सास ससुर का हीड़ा करना। हीड़ा ये अपना देशी शब्द है, यानी उनकी सेवा करना। जिस परिवार को स्वर्ग बनाना है, जिस परिवार में तू चल करके आई है उसको यदि नंदन वन की तरह देखना चाहती है तो तेरे लिए अब सास और ससुर तेरे लिए माता पिता है। जिन माता पिता की गोदी में तैने बचपन बिताया, अब इस परिवार में आई है तो ससुराल में आकर के अपने सास ससुर को जो माता और पिता के तुल्य समझ करके उनके सामने हर समय अच्छे भावों से पेश आती है, वह बहू सचमुच में अपने पूरे परिवार के अंदर अपना अद्भुत प्रेम और उन अपनी सेवा के द्वारा लोगों के दिल को जीत लेने का कार्य करती है। और इसीलिए एक कन्या के लिए कहा है कि लड़के से लड़की भली जो गुणवंती होय, वो उजाड़े एक कुल तो वह उजाड़े दोय। लड़की अगर गुणवान होती है तो वो दो परिवार का नाम रोशन करने वाली होती है, अपने पीहर पक्ष का नाम भी गौरवशाली बनाती है। सीता ने किन कठिन परिस्थितियों के अंदर अपने सतीत्व को नहीं छोड़ा, अपने आत्मगुणों को नहीं छोड़ा, इसलिए उनके माता पिता भी धन्यवाद के पात्र बने और उनके सास ससुर को भी सीता की वजह से बहुत बड़ा गौरव प्राप्त हुआ। इसलिए सास ससुर का हीड़ा करना नहीं लोपनो वारो कहनो। सास ससुर कोई भी बात कहेंगे तो हित के लिए कहेंगे, परिवार के अच्छे के लिए कहेंगे, परिवार विकास के लिए कहेंगे। इसलिए वो अपने अनुभव से कोई शिक्षा की बात कहते हैं तो वापिस उनकी बात का प्रतिकार नहीं करना चाहिए। पति देव को आदर करनो, लाज शर्म सु घर में रहनो। स्त्री के लिए पति को परमेश्वर के बराबर माना गया है। यदि ऐसा नहीं होता तो सीता राम के साथ वन में क्यों जाती? उन्होंने जिस भावना के साथ राम का हाथ पकड़ा था, बस उसी भावनाओं के साथ में वह राम के कदम कदम पर अपना साथ देने के लिए कठिन परिस्थितियों में भी पूर्ण रूप से तैयार है। माता पिता और सास ससुर उनको घर में रहने के लिए कहते हैं, बेटी तेरे को वन में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन सीता कहती है मेरा कर्तव्य वो मुझे पालन करना है, इसलिए आपकी अनुमति और आपका आशीर्वाद हमारे साथ रहेगा तो हमको कोई कठिनाई नहीं होगी। और छोटी मोटी कठिनाइयाँ होती है तो उसको सहन करने से तो जीवन का निखार आता है। जीवन तेजस्वी तब बनता है जब व्यक्ति परिस्थितियों का सामना करके उस रास्ते को पार कर जाता है, तब मंजिल प्राप्त होती है। इसलिए सीता बड़ी सद्भावनाओं के साथ सास और ससुर को समझा करके और वे राम के साथ वनवास जाने के लिए तैयार हो जाती है। क्योंकि अपना सर्वस्व राम को उसने माना था और इसलिए उनके साथ वह वन में 14-14 वर्ष के लिए चली जाती है। और लाज शर्म सु घर में रहनो, बहन बेटी शर्म की, सचमुच स्त्री के लिए लज्जा गुण अपने आप में विशिष्ट रूप से शास्त्र के अंदर बताया है कि गुणवती और लज्जावती स्त्री अपने स्वयं का गौरव बढ़ाने के साथ अपने परिवार का और अपने समाज का गौरव बढ़ाने वाली होती है। इसलिए लाज शर्म सु घर में रहनो, शील स्वभाव त्याग तप लज्जा, संयम है नारी को गहनो। देवर ननंद जेठ का बेटा, प्यार हृदय सु सबने देनो। अपने परिवार के समस्त सदस्यों के साथ में एक जैसा व्यवहार रखना, तभी परिवार में व्यक्ति के अच्छे आचरण की और अच्छे विचारों की लोगों के दिल पर एक छवि उत्पन्न होती है और उस छवि के कारण उसके प्रति लोगों के हृदय में अच्छे भाव पैदा हुआ करते हैं। या गुणासु भारत की नारियां जगत मायने भी विख्यात, इन्हीं गुणों से वे सन्नारियां पूरे जगत भर के अंदर अपनी ख्याति को उन्होंने प्रकट किया। इसलिए पौत्र वधू को शिक्षा देते हुए दादा कह रहे हैं, इन सारी चीजों का अपने जीवन में ध्यान रखते हुए आगे बढ़ोगे तो तुम्हारा और परिवार का गौरव बढ़ेगा। गुण बच्चा में आछा भरना, दादा आगे शिक्षा देते हुए कहता है, गुण बच्चा में आछा भरना, लाड ताड़ना दोनों देनी। हमेशा बच्चों के अंदर अच्छे संस्कार आए, अच्छे गुण आए, कभी व्यसन की तरफ आगे बढ़ने का उन्हें भाव भी न जगे, ऐसे संस्कार माता पिता से मिलते हैं तो बच्चे उन गंदी बातों से अपने आप को स्वतः बचा लेते हैं। इसलिए बच्चों के अंदर अच्छे संस्कार देना, अच्छे गुण देना और साथ ही कहा है कि लाड ताड़ना दोनों देनी।
जब समय हो तो उसे लाड और प्यार करना, और जहां गलत मार्ग पर जाता है तो वहां पर उसको तर्जना भी देना। इस अंगुली को तर्जना कहते हैं। किसी को डराना और धमकाना होता है ना, तब व्यक्ति ये अंगुली उठाता है, क्या समझ के रखता है, मेरा कहना नहीं मानता है। कई बातें अपने बच्चों को यथावत चलने के लिए माता पिता उसे डराते और धमकाते भी हैं, उसके पीछे माँ बाप का हित रहा हुआ है। तो लाड ताड़ना दोनों देनी, साफ राखना साल भेजना, सतपुरुषा की गाथा कहनी। अपने बच्चों को स्वच्छ रखना और साथ ही समय पर स्कूल भेजना। यदि बच्चा हट कर लेवे कि नहीं आज स्कूल नहीं जाऊंगा, तो भी उसको समझा बुझा करके प्रेम से स्कूल जाने की उसको प्रेरणा देना, ये माता पिता का कर्तव्य होता है। माँ बाप अपने इस फर्ज को यदि बराबर अदा करते हैं तो वो अपने पुत्र को अच्छे संस्कार दे करके श्रवण कुमार की तरह अपने परिवार में बच्चे का निर्माण करने वाले होते हैं। सतपुरुषा की गाथा कहनी, बच्चों को संस्कारित करने के लिए पहले दादा दादी, नाना नानी अपने छोटे छोटे बच्चों को रात्रि में पास में बिठा करके छोटी छोटी ज्ञान की बातें सुनाते थे, जिससे बच्चों के जीवन के विकास हो, बच्चों में गुण आए। बने देश का भला नागरिक, गर्व करे जन सारा वापे, लायक कन्या पूत बने यो, भार लाडली सारो थापे। दादा अपने पुत्र वधू को कह रहा है कि अपने बच्चे अच्छे बनेंगे, देश के लिए अच्छा करेंगे तो इससे तुम्हारे परिवार का गौरव बढ़ेगा। लायक कन्या पूत बने यो, भार लाडली सारो थापे। इस तरह से अपने परिवार के बच्चों को संस्कार करना, ये सारा भार माताओं को दे रखा है, बहुओं को दे रखा है। यदि इस बात का ध्यान माताएं रखती है तो अपने परिवार के अंदर बच्चों के अच्छे से निर्माण करने का कार्य माता करती है। 100 अध्यापक मिलकर के जितना कार्य बच्चों के लिए करते हैं उतना एक माता बच्चे के लिए कर देती है। इतना भार माँ के ऊपर डाला गया है। वही बात यहाँ पर दादाजी अपने पौत्र वधू को कहते हैं कि बच्चों में अच्छे संस्कार देना, जिससे वो अपने अच्छे राष्ट्र का निर्माण करने वाला हो, अपने जीवन को विकसित करने वाला हो और अपने परिवार का गौरव बढ़ाने का कार्य करे। मति भूल जे शिक्षा मारी, मांड लेव जे हिवड़े बात। ये जो बातें मैं तुम्हें कह रहा हूँ इसको कभी भूलना मत, लेकिन अपने दिल में इस बात को अंकित कर लेना, इस दिल में मांड लेना और इस बात को पूरा पूरा ध्यान रखोगे तो याद राख जे लाडली पोती, दादा की अतरीशी बात, थारो मारो कदी न करनो। परिवार में यदि संप और संगठन रखना है तो थारो मारो कदी नहीं करनो। जहां थारो मारा आ जाता है वहां पर संघर्ष हो जाता है, वहां पर एक दूसरे के प्रति खींचातान के भाव बनते हैं। तो दादा अपनी पौत्र वधू को कह रहे हैं कि थारो मारो कदीन करनो, झूठ कपट सु छेटी रहनो। कभी भी कोई अपने हाथ से नुकसान हो गया तो बड़ों के पूछने पर कभी झूठ नहीं बोलना। हाँ, मेरे द्वारा ये गलती हो गई, एक बार वो आपको सुना देंगे, इसके सिवाय और क्या कर लेंगे। इसलिए अपना सुधार तब होगा जब हम झूठ और कपट से अपने आप को बचाने का प्रयास करेंगे। झूठ कपट सु छेटी रहनो, खर्चो करनो सदा रीत सर। अपने परिवार की आवक के अनुसार ही व्यक्ति को खर्च करना चाहिए। यदि आवक 10 रुपए की है और खर्च 15 रुपए करता है तो कितने दिन घर चलेगा, कितने दिन परिवार चलेगा। अपने परिवार को अच्छे से चलाने के लिए अगर 10 रुपए की आवक है तो 8 ही खर्च करना, तब परिवार का विकास होता है, तब परिवार को हम अच्छे से चलाने वाले हो सकते हैं।
पूज्य सोदान मल जी के शिष्य बने, ये बात हृदय में सब भर लो। पूज्य सोदान मल जी के शिष्य बने, यह बात हृदय में सब भर लो। श्री परम प्रतापी प्रताप गुरु को आज उन्हें वंदन कर लो। अपने जीवन में निर्मलता और पावनता का रस भर लो।